इतिहास में जितने भी सफल लोग हुए हैं वे अपने आप को मैनेज करना जानते थे और उनकी यही आदत उन्हें एक ग्रेट अचीवर बनाती है। यदि हमें भी कुछ बड़ा अचीव करना है तो हमें भी खुद को मैनेज करना सीखना होगा। हमें भी अपने आप को डेवलप करना सीखना होगा। हमें अपने आप को वहाँ रखना होगा जहाँ हम अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान दे सकते हैं। खुद को मैनेज करने के लिए peter drucker कहते हैं कि हर व्यक्ति को अपने आप से पाँच सवाल पूछने होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खुद को मैनेज करने के पांच पॉइंट जो मैंने सीखे हैं peter drucker द्वारा लिखी गई best selling book managing oneself से। यह एक छोटी सी बुक है जो दिखने में भले ही छोटी हो, लेकिन इसका ज्ञान बहुत ही विस्तृत एवं मीनिंगफुल है। सबसे पहला पॉइंट है what are my strengths. अधिकांश लोग यह सोचते हैं कि वे जानते हैं कि वे किस चीज़ में अच्छे हैं, पर आमतौर पर वे गलत होते हैं। peter drucker बताते हैं कि कोई भी व्यक्ति अपनी वीकनेस पर फोकस करके perform नहीं कर सकता है। इतिहास पर यदि नज़र डालें तो पहले लोगों को अपनी स्ट्रेंथ जानने की कोई खास ज़रूरत नहीं थी। पहले व्यक्ति के जन्म के आधार पर ही कार्य का निर्धारण होता था। जैसे यदि फार्मर का बेटा है तो वह फार्मर ही बनेगा, ज़मींदार का बेटा है तो वह ज़मींदार ही बनेगा। लेकिन आज सभी के पास अवसरों का चुनाव करने की आज़ादी है। कोई भी व्यक्ति जो चाहे वह अपनी लाइफ में कर सकता है। इसके लिए हमें अपनी स्ट्रेंथ जानने की ज़रूरत है कि हम कहाँ belong करते हैं। अपनी स्ट्रेंथ को पहचानने के लिए peter drucker हमें एक टेक्निक बताते हैं जिसका नाम है फीडबैक एनालिसिस। इसके अनुसार जब भी आप अपनी लाइफ में कोई डिसीज़न लेते हैं तो अपनी उम्मीदों के मुताबिक परिणामों को एक कागज़ पर नोट कर लीजिए। फिर लगभग एक साल बाद आप अपने आप को वास्तविक परिणामों को अपनी उम्मीदों से कंपेयर कीजिए। इससे आपको यह पता चलेगा कि आप क्या कर रहे हैं और क्या करने में असफल रहे हैं, जिसके कारण आपको आपकी उम्मीदों के मुताबिक परिणाम नहीं मिल रहा है। यह आपको बताता है कि आप किस चीज़ में कॉम्पिटेंट नहीं हैं और आखिर में यह आपको बताता है कि किस चीज़ में आपकी स्ट्रेंथ है ही नहीं और आप वहाँ पर perform नहीं कर पाएंगे। अपनी स्ट्रेंथ जानने के बाद आपको अपनी स्ट्रेंथ पर फोकस करना होगा। अपने आप को वहाँ रखना होगा जहाँ आपकी स्ट्रेंथ बेहतर रिजल्ट दे सकें। इसके अलावा फीडबैक एनालिसिस आपको यह भी बताता है कि आपको अपनी स्किल्स में कहाँ सुधार करने की ज़रूरत है या कोई नई स्किल्स एक्वायर करने की ज़रूरत है। दूसरा पॉइंट है how do I perform. Amazingly बहुत ही कम लोग जानते हैं कि वे कैसे काम करते हैं। वास्तव में हम में से अधिकांश लोग यह जानते ही नहीं हैं कि डिफरेंट लोग डिफरेंट तरीके से काम करते हैं और डिफरेंट perform करते हैं। बहुत से लोग उस तरीके से काम करते हैं जो उनका अपना तरीका है ही नहीं और इस तरीके से उनकी असफलता लगभग तय होती है। peter drucker बताते हैं कि what are my strength से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि how do I perform. आपको सबसे पहले यह जानने की ज़रूरत है कि आप एक रीडर हैं या एक लिसनर हैं। कुछ लोग अच्छे रीडर होते हैं जबकि कुछ लोग अच्छे लिसनर होते हैं। ऐसा बहुत कम होता है कि लोग इन दोनों में अच्छे हों। peter drucker ने इसका एक उदाहरण दिया है।
ड्वाइट आइजनहावर जब यूरोप में एलाइड फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर थे तो वह प्रेस के द्वारा बहुत पसंद किए जाते थे। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अपनी स्टाइल के लिए बहुत फेमस थी। जो भी प्रश्न उनसे प्रेस द्वारा पूछे जाते थे वह उन पर पूरी कमांड रखते थे और वह दो या तीन ब्यूटीफुल सेंटेंसेस में किसी भी परिस्थिति का वर्णन या किसी पॉलिसी को एक्सप्लेन कर सकते थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि उनकी टीम उनको सभी सवालों के जवाब उन्हें पहले से ही लिखकर दे देती थी और जब वह प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाते थे तो वह पूरी तरह से कॉन्फिडेंट होते थे। लेकिन 10 साल बाद जब वो अमेरिका के राष्ट्रपति बन गए तो वही सेम जर्नलिस्ट जब उनसे सवाल पूछते थे तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बिल्कुल बदल गई। उन्होंने ऐसे सवालों को पहले कभी फेस नहीं किया था। अब वो बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं रहते थे। इससे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो पहले बहुत फेमस होती थी वो बेकार होने लगी। ऐसा इसलिए था क्योंकि आइजनहावर एक रीडर थे और उन्होंने एक लिसनर बनने की कोशिश की, क्योंकि उनसे पहले के दो प्रेसिडेंट एक लिसनर थे। peter drucker कहते हैं कि आपको यह जानने की ज़रूरत है कि आप कैसे सीखते हैं। हो सकता है कि अपने स्कूल के समय में आपको पढ़ने से अधिक समझ में आता हो लिखने में, हो सकता है कि आपको सुनने से अधिक समझ में आता हो, या फिर हो सकता है कि आपको सीखने के कुछ और तरीके जैसे पिक्चर्स देखकर, लिखकर, चित्र बनाकर या फिर बातें करके समझ में आता हो। peter drucker बताते हैं कि आपको अपने सीखने के तरीके को नहीं बदलना है, बल्कि आपको अप-, अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करना है। अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर बनाने के लिए आप अपने आप से कुछ और सवाल भी पूछ सकते हैं। जैसे सबसे पहले सवाल यह है कि आप टीम के साथ बेहतर प्रदर्शन करते हैं या फिर अकेले आपकी परफॉर्मेंस बेहतर होती है। जैसे कुछ लोग जब किसी टीम का हिस्सा होते हैं तो वे बेहतर perform करते हैं, लेकिन जब उन्हें टीम को लीड करने के लिए कहा जाता है तो उनकी परफॉर्मेंस गिर जाती है। एक सवाल यह भी है कि आप एक अच्छे एडवाइज़र हैं या एक डिसीजन मेकर हैं। कुछ लोग एक एडवाइज़र के रूप में बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन डिसीजन मेकिंग की बात आती है तो वह बर्डन और प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते हैं। इसका बिल्कुल उल्टा भी है कि कुछ लोग डिसीजन मेकिंग तथा उन पर एक्शन लेने में अच्छा perform करते हैं, लेकिन वो एक एडवाइज़र के रूप में perform नहीं कर पाते हैं। यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको अपने आप से पूछना है वह यह है कि क्या मैं स्ट्रेस में अच्छा perform करता हूँ, मैं एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में बेहतर perform कर सकता हूँ या छोटी ऑर्गेनाइजेशन में। कुछ लोग बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में बेहतरीन perform करते हैं, लेकिन जब वह छोटी ऑर्गेनाइजेशन में पहुँचते हैं तो वहाँ perform नहीं कर पाते हैं। peter drucker हमें बताते हैं कि अपने आप को चेंज मत करो, बल्कि अपने perform करने के तरीके को इम्प्रूव करो। तीसरा पॉइंट यह है कि what are my values. अपने आप को मैनेज करने के लिए आपको अपने आप से यह सवाल भी पूछना आवश्यक है कि what are my values. इसके लिए peter drucker एक टेस्ट का सुझाव देते हैं जिसका नाम है मिरर टेस्ट। इसके अनुसार आप अपने आप को मॉर्निंग में मिरर में किस रूप में देखना चाहते हैं? क्या आपका काम आपकी Values को सपोर्ट करता है? कहीं आप ऐसा कोई काम तो नहीं कर रहे जिससे आपकी Values मैच न होती हों?
आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं उसका वैल्यू सिस्टम यदि आपकी वैल्यू से मैच नहीं करता है तो आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे और आप perform नहीं कर पाएंगे। peter drucker कहते हैं कि नाइनटीन थर्टीज़ में वह लंदन में एक इन्वेस्टमेंट बैंकर थे। उस समय उन्हें रियलाइज़ हुआ कि उनका काम उनकी स्ट्रेंथ के साथ मैच तो करता है, लेकिन उनकी Values के साथ मैच नहीं करता है। उनकी Values ज़िंदगी में सिर्फ पैसे कमाकर मरना नहीं था, बल्कि वो लोगों की ज़िंदगी में बदलाव लाना चाहते थे, उनकी लाइफ स्किल्स को बढ़ाना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने मैनेजमेंट फील्ड का चुनाव किया। peter drucker कहते हैं कि यदि आपको अपनी स्ट्रेंथ और Values में से किसी एक का चुनाव करना हो तो आपको Values का चुनाव करना चाहिए। उनके अनुसार Values अल्टीमेट टेस्ट होना चाहिए। फोर्थ पॉइंट यह है कि वेयर डू आई belong. बहुत ही कम लोग जानते हैं कि वो कहाँ belong करते हैं। खुद को मैनेज करने के लिए यह जानना बहुत आवश्यक है कि वह कहाँ belong करते हैं, बल्कि उन्हें यह भी पता होना चाहिए कि वे कहाँ belong नहीं करते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने सीखा है कि वह एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा perform नहीं करता है तो उसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी पद को नहीं कहना सीखना चाहिए था। यदि किसी व्यक्ति ने सीखा है कि वह एक डिसीजन मेकर नहीं है तो उसे डिसीजन मेकिंग असाइनमेंट को नहीं कहना सीखना चाहिए था। सक्सेसफुल करियर तब डेवलप होते हैं जब लोग अपॉर्चुनिटीज़ के लिए तैयार होते हैं, क्योंकि वे अपनी स्ट्रेंथ जानते हैं और अपने कार्य करने का तरीका जानते हैं और अपनी Values भी जानते हैं। फिफ्थ पॉइंट है व्हाट शुड आई contribute. अब यदि पहले की बात करें तो लोगों को यह सवाल करने की ज़रूरत ही नहीं थी कि व्हाट शुड आई contribute. उनसे जो कहा जाता था वे उसे करते थे और वही उनका कंट्रीब्यूशन था। लेकिन नाइनटीन सिक्सटीज़ में यंग जनरेशन ने यह क्वेश्चन करना स्टार्ट किया कि व्हाट शुड आई contribute, मैं क्या करना चाहता हूँ, कि मैं समाज में क्या बदलाव ला सकता हूँ, आखिर अपने कार्य में मैं ऐसा क्या नया करूँ जो उस क्षेत्र में मेरा कुछ कंट्रीब्यूशन बन सके। peter drucker हमें एक हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर के एक्सपीरियंस को बताते हैं। एक हॉस्पिटल में एक नया एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट किया गया। वह एक बड़ा और फेमस हॉस्पिटल था जिसकी रेपुटेशन पिछले तीस सालों से कायम थी। अब यदि नया एडमिनिस्ट्रेटर चाहता तो एज यूजुअल अपनी जॉब करता रहता, लेकिन उसने डिसाइड किया कि वह हॉस्पिटल के किसी एक एरिया को और बेहतर बनाने में अपना कंट्रीब्यूशन देगा। इसके लिए उसने इमरजेंसी रूम को पर फोकस किया। एक साल के अंदर उसने इमरजेंसी रूम को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर दिया और वह यूनाइटेड स्टेट्स के सभी हॉस्पिटल्स के लिए एक मॉडल बन गया और देखते ही देखते आने वाले दो सालों में पूरा हॉस्पिटल ही ट्रांसफॉर्म हो गया। peter drucker बताते हैं कि इसके लिए आपको ज़्यादा दूर के प्लान बनाने की आवश्यकता नहीं है। आपका प्लान अठारह महीनों से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। आपको अपने आप से यह सवाल करना चाहिए कि अगले डेढ़ साल में मैं अपनी स्ट्रेंथ, अपनी Values के आधार पर अपने क्षेत्र में कैसे कुछ बेहतर कर सकता हूँ। आपको प्लान बनाते समय दो बातों का ध्यान रखना होगा। एक, कि आपका प्लान थोड़ा स्ट्रेचेबल होना चाहिए, जिससे आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी लेकिन यह आपकी पहुंच के अंदर ही होगा। नंबर दो, रिजल्ट शुड बी मीनिंगफुल, यानी परिणाम का कोई सार्थक अर्थ होना चाहिए जिससे कि कुछ फ़ायदा हो सके।
दोस्तों, खुद को मैनेज करने के लिए आपको अपने आप से जो पांच सवाल पूछने होंगे वो इस प्रकार हैं। मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मैं कैसे काम करता हूँ, मेरी Values क्या हैं, मैं कहाँ belong करता हूँ और मैं क्या contribute कर सकता हूँ। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि अभी तक अब आप, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए कि हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं ऐसी ही ज्ञानवर्धक बुक्स की समरीज़ जो आपको अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, सफल होने के लिए प्रेरणा प्रदान करने का काम करती हैं। धन्यवाद दोस्तों।